नमस्ते बच्चों, बीएवी मॉयल पब्लिक स्कूल ई-लर्निंग क्लास में आपका स्वागत है बच्चों, मैं आपकी हिंदी विशे अध्यापी का अंजली रागोरते बच्चों, आपको याद है ना? पिछली एक अक्षा में हमने वर्णमाला और मात्रा ग्यान भाग एक में और से लेकर रिशीरी की मात्रा का अध्यान कर लिया था आईए, अब बारी है ए से लेकर अहा तक की मात्राओं की आज हम वर्ण माला में अगली मात्राओं का ग्यान प्राप्त करने वाले हैं मुझे विश्वास है हमेशा की तरब आज के पाट का श्रवन भी आप एक आगरता से करेंगे आईए बढ़ते हैं अपने व्याकरन पाट की ओर बच्चों आप भूले तो नहीं न कल हमने किस तरह से मात्राओं पड़ी थी तो शुरू करते हैं आज एकी मात्रा से ये क्या है पेड़ प में एकी मात्रा पे अड़ पेड़ एकी मात्रा वाले अन्यशब्द देख लेते हैं मैं पड़ती हूँ आप भी पड़ेंगे व जमार जेवर क जमा ए की मात्रा के जमात ली केत ली न जमा ए की मात्रा ने जमा व ने व जमाला ने वला बढ़ते हैं आगे ए की मात्रा की ओर देखो तो सैनिक है ना सैनिक, देश की रक्षा करने वाला? समय की मात्रा सैनिक सैनि अब यहाँ पर मैं एक दो शब्द पढ़ती हूँ आपको मेरे जैसे जोर से और सही उच्चारण के साथ पढ़ना है मो जमा ए की मात्रा मैं, जमाला मैला थो जमा ए की मात्रा थे जमा ला थेला समझ गया न? तो चलो पढ़के दिखाओ अभी इंसे आईए अगली मात्रा देखें ओकी मात्रा धमने ओकी मात्रा ढो लकक ढोलक ओकी मात्रा वाले शब तो जमा ओकी मात्रा तो जमा ल तो ल म जमा ओकी मात्रा मो जमा ल मोल पढ़िए अगले शब्दा अरे वा कौन है ये? कवा याने ओकी मात्रा कमे ओकी मात्रा को आ को आ को आ ये कौन से मात्रा है? ये तो बंदर है और बंदर के ब में अम की मात्रा लगती है ब में अम की मात्रा बंदर अब उचारण की तरह ये कहीं अम बनेगा तो ब पे है तो बंद बन गया है ना? अलग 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 जगा पर इस अम की मात्रा का उचारण अलग अलग होता है ठीके? देखिए अम की मात्रा वाले शब्द O जमा अंग की मात्रा अंग, जमा गो बराबर अंग R जमा अंग की मात्रा रंग, जमा को बराबर रंग पढ़िये भी अगले शब्दाप आओ तो अगली मात्रा देखें अगली मात्रा है आहा की मात्रा अहा से तो कुछ नहीं बनता, लेकिन ये मात्रा महत्वपूर्ण है अधिक तर बच्चों, संस्कृत भाषा में इस मात्रा का प्रयोग किया जाता है कुछ शब्द मैंने दिये है तह, अतह, प्रा, जम्मयोग जम्मा अहा प्रायह, प्रायह, प्रा-जम्मातो, जम्मा अहा प्रा-तभ, बराबर प्रातभ समझे बच्चों कितनी आसाने मात्रा है अगर ध्यान देकर हमने सुना और उसे लिख कर भी देखा समझा कोई काम ऐसा नहीं कोई मात्रा ऐसी नहीं कि कठिन हो आपको भी इसका अभ्यास करना है तो चलिए जल्दी से कॉपी पेंड लीजिए और आज की इकक्षा का ग्रह कारिय लिख लीजिए आज का ग्रह कारिय है हमने जो मात्राइं पड़ी है ए से लेकर अम तक इन सारी मात्राओं से हमें चार चार नए शब्दों को लिखना है ले ली ना अपनी अपनी कॉपी पेंड जल्दी शुरू कीजिए जितना समझ में आया उसके आधार पर नए नए शब्दों को ए, ए, ओ, अ, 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 हा, की मात्राओं छोड़ देना ठीक है? अम तक चार चार नए शब्दों को लिखना है मैं पूछूंगी आपसे अगली एक अक्षा में ठीक है? हो जाएगा ना? मुझे विश्वास है हमेशा की तरह इस बार भी आप ग्रे कारियर जल्दी से कर लेंगे इसी आशा के साथ फिर मिलेंगे अगली एक लास में तब तक के लिए धन्यवाद